Hello everyone, welcome back to Craft and Food. आप सबको Craft and Food में बहुत ज़्यादा स्वागत है। तो मैं आज लेकर के आप लोगों के साथ आई हूँ, ये एक प्रोटीन से भरपूर मात्रा में भरा हुआ एक बहुत ही अच्छा रेसिपी है। आप तो डोसा बहुत सारा खाए होंगे, एक बार ये वाला ट्राई करके ज़रूर देखिए। होप आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और अगर आप डाइट में हैं या फिर weight lose करना चाहते हैं, आप इसको as a dinner, as a breakfast, as a lunch आप सर्व कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे लिया हुआ है एक कटोरी, और एक कटोरी में मैं आपको ये दिखा रही हूँ, सेम कटोरी में मैं ग्रीन वाला मूंग एक कप लिया हुआ है और उसी कटोरी में मैंने एक कटोरी भर के चना दाल लिया हुआ है। आप क्वांटिटी ग्रीन मूंग का ज़्यादा कर सकते हैं, चना दाल आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन मूंग आप ज़्यादा रखेंगे तो अच्छा रहेगा। तो इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद मैंने इसको सोख करके रख दिया था सात आठ घंटे, या फिर आप रात भर के लिए भी सोख करके रख सकते हैं। उससे क्या होता है, हमारा जो पेस्ट बनता है बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाता है। मैंने यहाँ पे सारे पानी को स्ट्रेन कर लिया हुआ है और अभी मैंने इसको मिक्स करूँगी। तो जार मेरा यहाँ पे जो जार में लिया हुआ है, ये बीच वाला जार है, मतलब मीडियम वाला जो आता है ग्राइंडर में, मैं मीडियम वाला लिया हुआ है, ना ज़्यादा बड़ा लिया हुआ है ना ज़्यादा छोटा। तो मीडियम वाला जार में जितना आता है आधे से ऊपर तक मैं भर के लिए हूँ और आधा इंच करके थोड़ा सा GINGER डाली हूँ और इसमें मैं डाल रही हूँ अभी सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट और धनिया पत्ता और थोड़ा सा जीरा डाल के इसको मैं पानी थोड़ा सा देके पेस्ट कर ली हूँ। और आप देखिए कंसिस्टेंसी कुछ ऐसे होना चाहिए, तो सेम मेजरमेंट से आप सब कुछ ग्राइंड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक तवा लिया हुआ है, डोसा वाला तवा, आप कोई सा भी तवा लीजिए, लेकिन ध्यान रखिए रोटी जो बनाते हैं वो वाला तवा मत लीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी छिड़क दिया है और उसके बाद मैंने थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लिया हुआ है। और मेरा जो फ्लेम है ये एकदम से मीडियम फ्लेम में है, क्योंकि पहले मेरा हाई फ्लेम में था तो तवा एकदम गर्म है, तो मैंने इसको मीडियम कर दिया हुआ है। अभी इसको डोसा बैटर को हम ऐसे ही करके पूरा चारों तरफ फैला लेंगे। आप पतला, जितना आप पतला खा सकते हो उतना पतला बना सकते हो। तो ये थोड़ा कुक होने में टाइम लगता है और इसको मैं अभी स्प्रेड कर रही हूँ थोड़ा सा ऑयल, और इसको अभी मैं हाई फ्लेम में कुक करूँगी कुछ देर तक। तो आप अगर हाई फ्लेम में इसको बना रहे हो तो ध्यान रखिएगा नीचे के पर्सन ज़्यादा जले नहीं। और ये मैं छोटा वाला जो बर्नर होता है उसी में बना रही हूँ, इसलिए मैं कम हाई करके बना बना रही हूँ। तो ये देखिए मेरे नीचे वाला पर्सन है, पाँच मिनट के बाद वो एकदम रेड हो गया है, ब्राउन मतलब पक गया है और अभी मैं इसको फ्लिप कर दी हूँ। तो ये देखिए दूसरा वाला साइड जो है ये अभी आपको हाई फ्लेम में ही कुक करना है। आप हाई फ्लेम में अगर कुक कर रहे हैं तो ध्यान रखिएगा आप वो गैस को छोड़ के मत जाइएगा, नहीं तो ये डोसा जो है ये एकदम से जल जाएगा। तो ये देखिए मेरा एकदम क्रिस्पी वाला जो बन के रेडी हो गया है। वैसे सेम प्रोसेस में ही मैं इसको दूसरा एक बना के आप दिखा रही हूँ। तो आपको ध्यान रखना चाहिए जब भी आप डोसा बनाते हो या फिर chilla वगैरह बनाते हो, जो तवे पे आप रोटी वाला रोटी बनाते हैं ना, उस तवे पे बिल्कुल मत बनाइएगा, नहीं तो ये नीचे से नहीं उठेगा। आप चाहो तो इसको डोसा वाला तवा हो या फिर नॉनस्टिक लोहे वाला तवा पे भी बना सकते हो, लेकिन जब आप पहले बार डालना जाओगे, बैटर डालोगे, ऐड करोगे, मतलब डोसा करोगे, तो उसी टाइम में आपको हाई फ्लेम में ही करना है, फिर बाद में आप इसको मीडियम करके कर सकते हो।
तो ये देखिए मेरा दूसरा वाला जो है ये भी बन के रेडी हो गया है और ये बहुत ही अच्छा लगता है। अभी मैं इसको धनिया, पुदीने और ग्रीन चिली के चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। आप चाहो तो इसको टमाटो चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हो। weight lose में ये बहुत ही हेल्दी रहता है और ये बहुत ही हेल्दी breakfast है। प्रोटीन भरपूर मात्रा है इसमें, मूंग में भी है, चना दाल में भी है। आप इसको ज़रूर ट्राई करिए। चाहे तो आप इसको breakfast में करिए या फिर बैटर को आप बना के रख दीजिएगा फ्रिज में, आठ दस दिन तक ये अच्छे से ऐसे रह जाएगा। तो ये रहा मेरा आज का रेसिपी। अगर रेसिपी अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद मेरे साइड में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करना ना भूलिएगा। उसको क्लिक करने से आपको मेरा चैनल पे सारे नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।